अनार छीलने के लिए सबसे पहले आपको आपकी वर्क स्पेस को तैयार करना होगा, क्योंकि अनार के रस से दाग लग सकते हैं, इसलिए ग्लव्स पहन लें और कटिंग बोर्ड को एक कपड़े से ढक लें। फिर आपके अनार को कटिंग बोर्ड पर रखें और फिर फल के क्राउन या ऊपर के हिस्से को काटकर उसे एक लिड की तरह निकाल दें। इसके बाद फल के अंदर दिखाई देने वाली सफ़ेद लकीरों के साथ छिलके को स्लाइस कर लें। ध्यान रखें कि आप अनार के दानों को स्लाइस नहीं कर रहे हैं। जैसे ही आप सभी लकीरों के साथ में स्लाइस कर लें, फिर उन हिस्सों को अलग खींच लें। आप अनार के दानों को सीधे उन्हीं हिस्सों से निकालकर खा सकते हैं या फिर रस के दाग लगने से बचाने के लिए उन्हें पानी से भरे बाउल में अलग कर सकते हैं।